हेलो फ्रेंज आज मैं आपके लिए बहुत ही ज्यादा टेस्ट एक दम क्रिस्पे स्नेक्स की रेस्पी ले करें जब कभी आपको स्नेक्स खाने का मन हो और स्नेक्स बनाने के लिए घर में कुछ भी ना हो सिर्फ आलू हो तो आज इसी आलू से मैं आपके लिए बहुत ही टेस प्रेंड आप इस जलेवी का क्रण्च सुन सकते हैं बहुत ही क्रिस्पी जलेवी बनी इस प्रेंड आप ये समझ सकते कि जलेवी कितनी बढ़िया बनी है तो अगर आप को आज की पसंद दाया तो वीडियो को लाइक करना बिलकुल ना भूलिएगा तो चलि बनाना सुरू कर तो आप ऊबलेवी गर्म आलू ले लिए तो आप अबलु को ठंड़ा बिल्कुल ना केज़ेगा क्योंकि इस रेस्पी लिए आपको गर्मा-गर्म आलू का इस्तमाल करना है तो आलू अछे से गरम है तो इनको मैं तुरंट अच्छे से मेंस कर लोंगी अगर आलू ठंडे हो जाएंगे तो आलू अच्छे से मैस नहीं होते तो इसके लिए आपको greater का इस्तमाल करना पड़ेगा, अगर आप greater का इस्तमाल करेंगी तो आलू बहुत ही चिपचपासा हो जाता है, तो गरम आलू को अच्छे से ML कर लिजीगा, इसे आपकी जले भी बहुत अच्छे से बनेगी तो आलू को मैया पर फट फट मैस कर ले रहे हैं मैसर से तो फ्रेंड आलू को मैस करने का एक दूसरा भी तरीका होता है इसे आप स्टील की छन्नी में आलू को रख करके बढ़िया सा मैस कर लीजिएगा तो इससे आलू के आतों में लेंगे तो आलू बिल्कुल भी आतों में नहीं चिपकता है अगर ठंडे आलू को मैस करेंगे तो यहातों में चिपकने लगता है तो इस बात का ध्यान दीजिएगा आलू अच्छे से मैस हो चुका आप इसमें एड़ करूंगी नमक टेस्ट के एकॉर्डिंग थोड़ी सी काली मिर्ची एड़ कर रही हूं और मैं इसमें एड़ करूंगी आप पे आदा कप के लगब कॉन फ्लोर तो कॉन फ्लोर से जो जलेबी होगी वह बहुत ही क्रंची बहुत ही क्रिस्पी बनेगी फ्रेंड आप इस लेवी को फ्रेंड में भी बनाके खा सकते आपको बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेना ताकि कॉन फ्लोर और आलू में आच्छे से मिक्स हो जाए यह देखे फ्रेंड मैंने इसे बढ़िया सा मिक्स कर ले थोड़ा सा लाल मिची पाउर डाल देंगे और एक चमच के लपक ऑलल डाल देना है अब इन दोनों चीज़ो यहाँ पे मिल्क जो इस जलेवी को और भी ज़्यादा टेश्टी बना देगा तो मैंने यहाँ पर बस वन चोटाई कप के लगब मिल्क का इस्तमाल किया पर ज़्यादा मिल्क इसमें नहीं अट करना है क्योंकि फ्रेंड आलू मोई मॉश्यर है तो इसलिए थोड़ा सा कम ह मिल्क एड करूंगी ज्यादा गीला आपको बिल्कुल नहीं करना इसको यह देखिए कुछ इस तरीके साब मिक्स कर लीजेगा यह देखिए कुछ ऐसा इसका टेक्शर होना चाहिए देख सकते हैं तो बस यहाँ पर हमारा जलेवी का जो मिक्स है वो बिल्कुल तैयार है च चलेवी को बना सकते हैं तो मैंने आप एक सिंपल सी पॉलीथीन लिया जिससे आप इस चलेवी को बना सकते हैं तो अब इस पॉलीथीन में इस मिक्स को फ्रेंड में डाल दूंगी जो हमने चलेवी के लिए त्यार किया था तो जितना फ्रेंड पैकेट में आज है उतना ही डालिएगा तो मैं आप चार से पांच चमच के लगभग ही डालूँगी तो यह लीजे फ्रेंड मैंने आप इसको डाल दिया आप इसे क्या करें एक साइट से पूरा इस तरीके से कर लेंगे इसे पैकेट को थोड़ा सा रोल कर लेंगे यह देखे कुछ इस तरीके से तो चलते जलेबी को अच्छे से फ्राइब करेंगे तो आप थोड़ी चौड़ी पैन का इस्तमाल कीजिए इसे जलेबी बहुत ही अच्छी बनेगी इसमें तो हमने आप और को पहले से हीट का लिया था इस तरीक से यहां पर हम जलेबी बनाते जाएंगे यह देखे जब जले अट्टे की मैदे की ट्राइबी तो अगर आपने आलू की जलेबी अब दक ट्राय नहीं कि तो इसी जरूर ट्राइब करता है। आपको बहुत पसंद आने वाले बहुत भूनती जो आपके साथ जलेबी के सेर्ट कर वह नमकीन जलेबी है। आप इसकी मीठी जलेवी बना सकते पर उसमें नमक एड़ ना कीजिएगा और इसे चास्टी में डिप करके मीठी जलेवी भी बना सकते हैं देख सकते हैं यह हलका तपक चुका है तो अब मैं इसे दूसरी साथ दे पलट रहे हूं तो इस तरी जलेवी को फ्रेंड गैस का जो फ्लेम ये लो टू मीडिम फ्लेम पे करके आपको इसे अच्छी से फ्राइ करना है यह देखे इस तरीके से देखिए हमरे जलेवी को बढ़िया कर लिया कितना प्यारा सा कलर आ गया इससे जादा डार आपको बिल्कुल भी नहीं क तो यह दिखे फ्रेंद मैंने आप इस जलेबी को निकाल लिया इस तरह की से मैं आप बाकी जलेबी को ऐसे ही बना करकी तैयार कर लूँगी तो जब भी जलेबी बनाए पैन में डाले जलेबी तो गैस का जो फ्लेव में आप उसे लोड़ कर दीजीएगा यह देखिए इस तरीके से कितनी ज्यादा सुन्दर ये जलेबी देखने में लगरी बहुत ही आसानी से आप इसे बना सकती बहुत ही सुन्दर लगरी ये जलेबी इस जलेबी के देख के कोई भी नहीं बता सकता है ये जलेबी आलू की बनी हुई है फ्रेंड बहुत ही सुन्दा लगती फ्रेंड ये जलेबी देखिए मैंने इसे बना लिया है इसे अच्छे से फ्राई कर लिया है तो आप मैंसे निकाल लूँगी अब हम जलेबी को फ्रेंड प्लेट में निकाल लेते आप देख सकते इस जलेबी का जोलू के कितना ज़्यादा सुन्दा लग रहा फ्रेंड जलेबी देख के कोई भी नहीं बता सकता है ये जलेबी आलू की बनी हुई फ्रेंड बहुत ही टेस्टी बहुत ही क्रंची क्रिस् तो एक जलेबी मैं आपको और तोड़के दिखा रही हूं आप इसकी आवाज सुन सकते फ्रेंट देखे कितनी क्रंची जलेबी है अगर फ्रेंट आपको या आज की जलेबी की रिस्पी पसंद आ रही हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजीगा ऐसी और भी नई नई और घड के समान से बनी रिस्पी को देखने के लिए चैनल को जरू सस्काइब कर लीजीगा फिर मिलेंगे फ्रेंड ऐसी एको नई मजीदा रिस्पी के साथ थैंक्स फॉर वाचिंग